Hello all, this is Abhijit Singh. Welcome you all. Students, today we will read chapter 4th of Hindi language. Chapter का शीर्षक है लोभ का दंड। कहानी है ये। इस कहानी में यही दिया है कि लोभ नहीं करना चाहिए हमें, ठीक है। लोभ हमेशा विनाश का कारण बनता है। चलिए इस स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। एक गरीब ब्राह्मण था। दान पुण्य में मिली वस्तुओं से वह अपने परिवार का पालन पोषण करता था। एक बार देश में भयंकर अकाल पड़ा। लोग भूखों मरने लगे। खेतों में फसल व हरियाली के दर्शन दुर्लभ हो गए। जानवर भी भूख से दम तोड़ने लगे। इस अवस्था में भला ब्राह्मण को दान कौन दे, क्योंकि दान भी लोग तभी देते हैं जब उनके पास अधिक धन होता है। समझ रहे हैं आप? एक बार एक गरीब ब्राह्मण था जो जैसे दान पुण्य से ही उसके घर का जो है भरण पोषण होता था। मतलब उसके घर दो वक्त की रोटी जुट पाती थी, दान पुण्य में जो कुछ भी मिलता था उसी से। तो एक बार क्या हुआ कि अकाल पड़ गया। जानते ही हैं अकाल पड़ने का मतलब कि सूखा पड़ जाता है। तो सु अकाल पड़ गया जिसकी वजह से जो है खेतों में फसल नहीं हुई। अब जब खेतों में फसल नहीं उगेगी तो हमारे घर अनाज नहीं होगा। यहाँ तक कि अकाल पड़ने पे घास फूस भी नहीं उगते हैं जो जानवर खाते हैं। ऐसी स्थिति में जानवर भी मरने लगे, भूख से दम तोड़ने लगे। तो इस अवस्था में ब्राह्मण को भीख कौन दे, मतलब ब्राह्मण को दान कौन दे? जब आपके यहाँ रहेगा तभी तो देंगे आप। ओके, तो यही हाल था। तो ब्राह्मण ने सोचा भूखे मरने से तो अच्छा है अपने प्राण दे दिए जाएं। ऐसा सोचकर वह जंगल की ओर चल दिया। वह मरने से पूर्व अपना हृदय ईश्वर का नाम लेकर शुद्ध करने का प्रयत्न कर रहा था। वह रास्ते में बार बार ईश्वर का स्मरण करता जा रहा था। मतलब समझ रहे हैं, उसके बाद ब्राह्मण सोचा ना कि भूखे मरने से बढ़िया है कि सुसाइड कर लिया जाए, मतलब कि मर जाया जाए, आत्महत्या कर लिया जाए। तो वो इस तरह से वो जंगल की ओर चल दिया।
उसके बाद जब वो जा रहा था तो रास्ते में वो जो है भगवान का नाम ले रहा था। ओके? अपने आप को शुद्ध करने के लिए, पवित्र करने के लिए भगवान का नाम ले जा रहा था कि मतलब अब मैं मरने वाला हूँ तो भगवान का नाम जो है जप रहा था। उसके बाद क्या हुआ कि तभी उसने देखा कि सामने से एक शेर आ रहा है। ब्राह्मण ने सोचा, मैं तो मरने जा ही रहा हूँ, चलो मरने से पूर्व किसी के काम आ जाऊँ। कितना अच्छा होगा यदि मैं एक भूखे जीव का भोजन बन जाऊँ। अब देखिए, अचानक से शेर आ गया जंगल में। अब ब्राह्मण सोचा ना कि चलो बढ़िया है, मरना तो है ही है, मरने तो जा ही रहा हूँ, अच्छा है कि मैं किसी का भोजन बन जाऊँ। मतलब कि अब मतलब शेर मुझे मार देगा तो मैं और मुझे खा लेगा तो उसकी भूख जो है मिट जाएगी, चलो अच्छा है, ऐसा सोचता है ब्राह्मण। अब देखिए, शेर ने पास आकर पूछा, अरे ब्राह्मण, क्या तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता? ब्राह्मण ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं तो इस जंगल में मरने के लिए ही आया था। जब आप दिखाई दिए तब मुझे लगा मरने से पहले किसी भूखे की भूख मिटाने का अवसर तो मिला। अब देखिए, शेर भी पूछता है कि ये ब्राह्मण, तुम्हें मतलब मुझसे डर नहीं लगता? तो फिर ब्राह्मण क्या बोल रहा है कि अरे मुझे डर नहीं लग रहा है, किस बात का डर, मैं मरने के लिए ही आया हूँ, और तो और बढ़िया है कि आ, मुझे जो है तुम्हारी भूख मिटाने का अवसर प्राप्त हुआ है। उसकी बात सुनकर शेर का रूप धारण किए वन देवता अपने वास्तविक रूप में प्रकट हुए और उन्होंने ब्राह्मण को पुरस्कार के रूप में 500 अशर्फियां दी। पुरस्कार पाकर ब्राह्मण प्रसन्नतापूर्वक अपने घर लौट आया। अब देखिए, अब ऐसा हुआ कि जो शेर था, जो शेर सामने था ब्राह्मण के जंगल में, वो शेर नहीं था, वो वन देवता थे। मतलब जंगल के जो देवता होते हैं भगवान, वो थे। उसके बाद उन्होंने शेर जब ऐसे ही ये बोला ना कि मैं किसी का भूख बन जाऊं, मतलब मैं मैं रे वजह से किसी की भूख मिट जाए, तो वन देवता जो है प्रसन्न हो गए और उसके बाद वो अपने वास्तविक रूप में आ गए। शेर जो है, शेर के रूप में थे जो वन देवता, उन्होंने अपना असली रूप धारण कर लिया और वह खुश होकर के ब्राह्मण को जो है 500 अशर्फियाँ दी।
उसके बाद ब्राह्मण जो है खुश होकर के बेचारा अपने घर को लौट आया। अब देखिए क्या होता है। अगले दिन सुबह सुबह ब्राह्मण बनिए की दुकान पर राशन लेने गए। बनिए ने असरफी देखकर ब्राह्मण से पूछा, महाशय, आपको यह असरफियाँ कहाँ से मिली? ब्राह्मण ने सारी बात बनिए को बता दी और राशन लेकर अपने घर वापस आ गया। अब देखिए, अब वो जो है ना असरफी लेकर के बनिए के पास जाता है तो राशन लेने जाता है तो बनिया देखता है कि अरे ये तो मतलब असरफी लेकर के आया है ब्राह्मण, कहाँ से मिला इसको, सोचने लगता है। उसके बाद वो पूछता है कि ये कहाँ से तुम्हें मिली ब्राह्मण से। तो ब्राह्मण ने सारी बात जो है बता दी बनिए को कि मैं जंगल में गया, वहाँ पे शेर मिला, ये वो ऐसे करके पूरी स्टोरी बताई। फिर देखिए क्या हुआ, बनिया स्वभाव से लोभी था, मतलब कि बनिया जो था ना बहुत लालची था। लोभ में ईश्वर का नाम लेते लेते जंगल की ओर चल दिया। वो इतना लालची था कि वो भी जो है भगवान का नाम लेते लेते जो है जंगल की ओर चल देता है। बीच जंगल में उसे भी उसी प्रकार शेर मिला। अब जैसे जंगल जाता है, बीच में बीच में पहुंचता है, वैसे उसे भी एक जो है शेर मिलता है। बनी ने तुरंत कहा, शेर तुम मुझे खाकर अपना पेट भर लो। बनिया क्या बोलता है कि शेर जो है तुम मुझे खाकर अपना पेट भर लो। ये तो लालची था, ये सोच रहा है कि सब वैसे ही होगा। तो बोलता है शेर से कि तुम मुझे जो है खाकर अपना पेट भर लो। अब देखिए क्या होता है। शेर ने कहा, मैं तुम्हें अवश्य खा जाता, परंतु तुमने कम से कम इसी बहाने ईश्वर का नाम लिया है, इसलिए मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, केवल दंड दूंगा। शेर ने बनिए को एक पंजा मारा, जिससे उस लोभी बनिए के एक कान व एक आंख बेकार हो गए। मतलब समझ रहे हैं कि जब वो बोला ना बनिया कि मुझे खा लो, तो शेर बोलता है कि मैं तुम्हें ज़रूर खा जाता, लेकिन तुमने इसी बहाने जो है लास्ट टाइम में ईश्वर का जो है बहुत नाम लिया है, मतलब ईश्वर का नाम जपा है, इसलिए मैं तुम्हें मारूंगा तो नहीं, लेकिन दंड ज़रूर दूंगा। उसके बाद शेर क्या करता है, अपने पंजे से जो है उस बनिए को जो है मारता है, जिससे कि बनिए की जो है आँख फूट जाती है और एक कान जो है घायल हो जाता है। Okay, thank you.